तो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Target Classes. Target Classes में आपका स्वागत है। मैं आज आपको board exam 2024 में चैप्टर फर्स्ट साइंस का चैप्टर पहला है, कौन सा चैप्टर? रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। इसके सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको बताऊंगा जो कि board exam में एकदम आ सकता है। ठीक, इसमें से कुछ नहीं तो दो क्वेश्चन एकदम आपका क्लियर है कि board exam में आएगा ही आएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं? सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं? उत्तर देखिए, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एकल अभिकारक, अभी आपको मैं एग्जाम्पल दूंगा, एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझ में आ जाएगा। ठीक, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एकल अभिकारक किसी परिस्थिति के कारण दो या दो से अधिक अभिकारक में टूट जाता है उसे वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे देखिए H two O, H two O यानी कि ये वाटर का सूत्र है, यानी कि पानी का सूत्र है। एच टू ओ बराबर H two plus O two, यानी कि ये किसी परिस्थिति के कारण दो या दो से अधिक उत्पादों में टूट टूट गए हैं, इसीलिए इन्हें वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। ठीक, एकल अभिकारक किसी परिस्थिति के कारण दो या दो से अधिक उत्पादों में टूट जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, प्रतिस्थापन अभिक्रिया या विस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं? ठीक, प्रतिस्थापन अभिक्रिया या विस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं? इसका इसका उत्तर देखिए, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अधिक क्रियाशील पदार्थ कम क्रियाशील पदार्थ को उनके यौगिकों से निकालकर, उनको यौगिकों से हटाकर उसका स्थान स्वयं ग्रहण कर लेता है, उसे विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे देखिए, जैसे मान लीजिए कि F E S O four plus C U बराबर C U S O four plus F E. जैसे F E S O four जो है वो कॉपर से अधिक क्रियाशील है, कॉपर से क्या है? अधिक क्रियाशील है, तो ये कॉपर को एस ओ फोर के साथ कॉपर क्या हो गया है? यो, इसमें योग हो गया है। ठीक, और जो एफ ई है वो वो इससे बिछड़ गया है, ये इसीलिए हो गया है C U S O four plus F E. ठीक, ये सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं? ठीक, क्वेश्चन नंबर थ्री है ये, क्वेश्चन नंबर थ्री, रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं? देखिए ये क्वेश्चन हर साल board exam में आता है। रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं? देखिए, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें उपचयन व अपचयन साथ साथ होते हैं उसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें उपचयन व अपचयन साथ साथ होते हैं उसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। जैसे Na plus C L two बराबर एन ए सी एल, यानी कि एन ए मतलब सोडियम, सी एल टू मतलब क्लोरीन, ठीक। ये दोनों जब आपस में क्रिया करते हैं तो एन ए सी एल यानी कि लवण का निर्माण होता है, यानी कि नमक का निर्माण होता है, ठीक। ये जो है एन ए, जो एन ए पे है वो कितना धन चार्ज है, दो धन चार्ज है, तो यहाँ ये उपचयन अभिक्रिया हो जाएगी। और C L two, C L पे कितना है, दो है, तो ये अपचयन अभिक्रिया हो जाएगी। इसमें से यहाँ से एक इसमें ट्रांसफर हो रहा है धन चार्ज, ठीक, तो अपचयन अभिक्रिया हो जाएगी। चौथा नंबर एक संक्षारण किसे कहते हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कौन सा संक्षारण किसे कहते हैं, इसका उत्तर देखिए। जब कोई वस्तु अम्ल, आर्द्रता, नमी, जल इत्यादि के संपर्क में आती है तब इसका क्षय होना प्रारंभ हो जाता है। जैसे हम लोग लोहा को देख ले, जब लोहा को हम लोग पानी में रखेंगे, ऑक्सीजन में रखेंगे, तो वह क्रिया करके उसका क्षय होना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि उस पर जंग लगना स्टार्ट स्टार्ट हो जाता है। इसी तरह पे जब कोई वस्तु अम्ल, आर्द्रता, नमी, जल इत्यादि के संपर्क में आती है तब इसका क्षय होना प्रारंभ हो जाता है, तो इसे हम संक्षारण कहते हैं, ठीक। तो इसे हम क्या कहते हैं, संक्षारण कहते हैं। अब देखिए question number five, question number five, question number five है, किसी पदार्थ एक्स के विलयन का उपयोग सफेदी करने के लिए किया जाता है। एकदम ध्यान से सुनिएगा, किसी पदार्थ एक्स के विलयन का प्रयोग सफेदी करने के लिए किया जाता है। जब हम लोग घर पे जब सफेदी करते हैं, यानी कि जब अपने घर को पेंट करते हैं, तब देखिए पहला इस इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है, ठीक। पदार्थ एक्स का नाम तथा सूत्र लिखिए। जब हम लोग घर को सफेदी करते हैं तो उसमें कौन सा पदार्थ यूज किया जाता है, तो पहले का आंसर है पदार्थ एक्स का नाम बिना बुझा हुआ चूना है। जब हम लोग बाजार से जब चूना किन खरीद कर लाते हैं तो वो बिना बुझा हुआ चूना रहता है, ठीक। इसका सूत्र सी ए ओ होता है, यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड इसका सूत्र होता है, ठीक। क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड इसका सूत्र होता है। और दूसरा नंबर देखिए, ऊपर में लिखे पदार्थ एक्स की जल के साथ अभिक्रिया लिखिए। जब हम कोई बाजार से जब चूना पत्थर लाते हैं तब उसमें जब हम लोग जल डालते हैं, तब जब जल डालते हैं तो उसमें ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है, उस ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है, यानी कि उसमें से ऊष्मा का उत्सर्जन होता है, ठीक। देखिए दूसरे का आंसर देखिए, ये दूसरे का आंसर, ठीक, ये दूसरे का आंसर। पदार्थ एक्स की जल के साथ अभिक्रिया, पदार्थ एक्स की जल के साथ अभिक्रिया। जब कैल्शियम ऑक्साइड जब H two H two O के साथ अभिक्रिया करता है, या जब कैल्शियम ऑक्साइड जब एच टू ओ के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या बनता है, सी ए ओ एच का टॉइस, सी ए ओ एच का टॉइस, ठीक।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, जब लोहे की कील को नीले रंग के कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है? एक बार और क्वेश्चन को देखिए, जब लोहे की कील को नीले रंग के कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है? तो इसका उत्तर है, जब लोहे की कील को नीले रंग के कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग नीला हो <coughs> डुबोया जाता है तो विलयन का नीला रंग हरा हो जाता है, ठीक, क्योंकि जो लोहा होता है वो कॉपर से अधिक क्रियाशील होता है, ठीक, अधिक क्रियाशील होता है जो कॉपर को विस्थापित कर देता है और आयरन सल्फेट यानी कि F E S O four तथा कॉपर धातु बनती है, ठीक। जो आई जैसे देखिए F E plus U S O four बराबर F E S O four, F E S O four plus C U, यानी कि जो एफ ई है यानी कि आयरन है वो कॉपर से अधिक क्रियाशील है, अधिक क्रियाशील धातु होता है, इसलिए कॉपर को एफ ई विस्थापित कर देता है और सी यू का स्थान ग्रहण कर देता, कर लेता है, यानी कि एस ओ फोर के साथ क्या है, सी यू है, ठीक, यहाँ पे एस ओ फोर के साथ क्या हो गया, एफ ई हो गया, यानी कि अधिक क्रियाशील पदार्थ कम क्रियाशील पदार्थ को उन, उनके यौगिकों से हटाकर उनका स्थान स्वयं ग्रहण कर लेते हैं, ठीक। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, उपचयन व अपचयन किसे कहते हैं? पहले उपचयन देख लीजिए। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन की वृद्धि होती है, ठीक, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन की वृद्धि होती है तथा हाइड्रोजन की कमी होती है उसे उपचयन अभिक्रिया कहते हैं, ठीक। जैसे Z N C U S O four, Z N plus C U S O four बराबर Z N S O four plus C U, ठीक। जो जिंक है वो कॉपर से अधिक क्रियाशील है, इसलिए कॉपर को विस्थापित करके उसका स्थान ग्रहण कर लिया है, ये तो आम बात है। लेकिन इसमें लिखा है वह, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन की वृद्धि होती है, तो देखिए ये जेड एन यानी कि जिंक के साथ ऑक्सीजन है, जिंक के साथ ऑक्सीजन नहीं है, इसलिए यहाँ पे देखिए जिंक के साथ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन है, इसलिए इसमें ऑक्सीजन की वृद्धि हुई है, इसलिए ये उपचयन अभिक्रिया है, ठीक, उपचयन अभिक्रिया है। अब देखिए अपचयन अभिक्रिया, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन की कमी, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन की कमी तथा हाइड्रोजन की वृद्धि होती है, ठीक, जैसे देखिए सी यू ओ यानी कि ऑक्सीजन की कमी होती है, यानी कि सी यू ओ के साथ ऑक्सीजन की क्या हो गई है, कमी हो गई है, इसलिए यहाँ पे ऑक्सीजन है और यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं है। ठीक दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और आप लोग कमेंट कर दीजिए कि आपको किस चीज़ पे वीडियो चाहिए। आपको जिस चीज़ पे वीडियो चाहिए मैं आपको उस चीज़ पे वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि आपके एक लाइक करने से, सब्सक्राइब करने से, आ, करने से मेरा मोटिवेशन होता है और मैं वीडियो बनाने के लिए उत्साहित होता हूँ। और लाइक करने से, सब्सक्राइब करने से फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है। ठीक, तो लाइक सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिए। Thank you.